प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? अच्छे हो? देखिए, आज ना आपकी मैम आपके लिए एक बहुत प्यारी सी कहानी लेकर आई हैं। आपकी आकृति की किताब है ना, उसमें आपका जो पाठ है, पाठ तेरह चूचू, हमने इसका पाठन किया था। आज हम इस कहानी के बारे में समझेंगे, इसका अर्थ समझेंगे, इस कहानी में बताया क्या गया है। तो ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे इस कहानी को, बहुत प्यारी है। एक बार क्या हुआ पता है आपको? जंगल था, उस जंगल में बहुत सारे पेड़ थे। एक पेड़ पर एक चिड़िया थी जो घोंसला बनाकर उसके ऊपर रहती थी। उस चिड़िया का एक छोटा सा बच्चा था, उसका नाम पता है क्या था? चुंग चुंग। मम्मा जो थी, चिड़िया मम्मा, वो अपने बेटू से, चूचू से बहुत प्यार करती थी। अब वो छोटू सू था, छोटा सा था ना, तो वो उड़ तो सकता नहीं था, तो मम्मा उसके लिए खाना लेने जाती थी, यानी कि दाना और चुग्गा। दाना चुग्गा लेने जाती थी, डेली जाती थी, तो वो उसके लिए लेके आती थी, फिर उसको खिलाती थी, है ना। चुंकू और जो चुंचू था वो थोड़ा थोड़ा करके बड़ा होने लगा था, वह उड़ना सीख रहा था, यानी कि उसके थोड़े थोड़े पंख निकल आए थे। अब क्या हुआ, एक दिन चिड़िया ने कहा, चिड़िया जो मम्मा थी उसने अपने बेटू से कहा, चूचू मैं बाहर जा रही हूँ आपके लिए खाना लेने के लिए, आप अपने घोंसले से बाहर मत आना। तो चूचू ने बोला, ओके ठीक है मम्मा। चिड़िया चली गई। चूचू चीची करके जो चूचू था वो गाना गाने लगा। इतने में एक बिल्ली आई, उसकी नज़र पड़ी चूचू पे। चूचू ने नहीं देखा उसे, लेकिन बिल्ली ने देख लिया। तो बिल्ली कहने लगी, अरे ये तो अकेला है, छोटा सा है, इसे तो मैं खाऊंगी और अपना पेट भर लूंगी। ये सोचकर जो बिल्ली थी वो हंसने लगी। अब क्या हुआ, बिल्ली जो थी पेड़ पर चढ़ने लगी। चूचू को पता ही नहीं था कि बिल्ली आ रही है मुझे खाने के लिए, लेकिन पेड़ जो था उसकी डाल जो थी जिस पर वो चढ़ रही थी वो बिल्कुल सीधी थी, तो बिल्ली बार बार उस पर से खिसक रही थी, नीचे गिर रही थी। बार बार गिरने गिरने के कारण फिर वो उस पर चढ़ी ही नहीं, वो चढ़ ही नहीं सकी। फिर नीचे बैठकर म्याऊं म्याऊं करने लगी। इतने में चिड़िया का जो बच्चा था चूं चूं, उसने देखा, अरे बाहर से किसकी आवाज़ आ रही है। तो उसने अपने घोंसले में से सिर निकालकर बाहर देखा, तो उसने देखा बिल्ली जो है बाहर बैठी हुई है और वो चूचू से कह रही है, चूचू मैं तुम्हारी मौसी हूँ, आओ मैं तुम्हें अपने गोद में खिलाऊंगी, आ जाओ बाहर आ जाओ, मैं तुम्हें एक कहानी भी सुनाऊंगी।
ओके, देखिए यहाँ पर दिखाया है इस चित्र में चूचू ये ना बिल्ली, ये देखिए पेड़ एकदम सीधा है। ठीक है, तो चूचू ने कहा, ना मौसी ना, मैं नीचे नहीं आऊँगा, मम्मा ने मना किया है, जब तक मैं बाहर, जब तक मैं आना जाऊं तुम अपने घोंसले से बाहर मत आना, तुम चले जाओ। अब बिल्ली करती क्या, चूचू तो आने से रहा, उसने तो मना कर दिया। बिल्ली जो थी थक के बोल बोल कर वहां से चली गई। फिर क्या, चूचू फिर गाना गाना शुरू कर दिया चूचू ने, ची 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 करके। इतने में थोड़ी देर बाद चिड़िया आ गई और चिड़िया ने उसको खाना खिलाया, यानी कि उसका दाना चुग्गा जो था उसे खिलाया। फिर चूचू ने सारी बात बताई, मम्मा आपको पता है ऐसे ऐसे आप जब चले गए थे तो एक बिल्ली मौसी आई थी, वो मुझे बुला रही थी, तो फिर चू मैं गया नहीं। तो फिर मम्मा ने कहा क्योंकि तुम अच्छे बच्चे हो इसलिए तुम बाहर नहीं गए, तुम्हें पता है अगर तुम बाहर चले जाते तो बिल्ली मौसी आपको खा जाती। तो उसने फिर अपनी मम्मा का कहना माना, मम्मा ने उसको बहुत प्यार किया। तो बेटा क्या सीखा आपने कि हमें भी अपने मम्मा पापा की बात माननी चाहिए। हम ये मान सकते हैं कि किसी टाइम वो हमें डांटते हैं तो हमें लगता है कि हाँ वो हमें डांट रहे हैं, हमें हमारे हमसे बुरा कह रहे हैं तो हमें ख़राब लगता है, लेकिन उनकी डांट से हमें पता चलता है कि वो हमें क्यों डांट रहे हैं। अगर हम उनकी डांट ना माने तो हम कुछ गलत कर देंगे जिसके कारण हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हमें भी अपने मम्मी पापा की बात माननी चाहिए और उनके प्यारे प्यारे बच्चे बनने चाहिए। ओके, तो आगे से आप सब लोग अपने मम्मा पापा का ध्यान रखोगे और उनकी हर बात को मानोगे, जो मम्मा पापा ने कहा उसको मानोगे। ठीक है, तो अब आपका होमवर्क ये है, आपको इस पार्ट में देखिए मैम ने कितने सारे शब्दों को रेखांकित किया है पेंसिल से। ये सारे शब्द जो हैं आपको अपनी कार्य पुस्तिका में लिखने हैं और लर्न करने हैं। अगली कक्षा में हम इन शब्दों का शुद्ध लेख करेंगे। ठीक है, बाय बाय बच्चों।